जैसे किष्णा फेंड्स आपका बहुत भाँ स्वागत है आपके अपने चैनल कंप्टूटर बेन एड्युकेशन पर तो फेंड्स आज जो हम ट्रैक्टिकल करने वाले हैं वो है पैरागराफ ब्लॉग तो पहले अगर आप ब्लॉग के अंदर जितने भी टूस होते हैं हम उनका प्रैक्टिकल करेंगे तो फेंड्स टैक्टिकल को सुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्ली सस्ट्राइब करें लाइक करें और बेल आइकन को प् था है उसे संभण जोबी टैटल होता है हम इसमें टाइब कर देता है तो हम एक स्वाइड हमारी ऑटमेटिकल आ चुकी है एक स्वाइड हम और ले लेते हैं तो स्लाइड लेने के लिए आपको क्लिप करना हैं रुआए और नीव पर निव खाने ले सकते हैं बड लेए तक तो हम लिख देते हैं यहां पर पर पैगर आप लोग और इसके बाद आते हैं ने स्लाइट में तो हमे यहां पर तो हमने यहां पर प्रैटिकल टाइप कर दिया और हम यहां पर लेते हैं परज़ना है और इसके बेकरट लेने के लिए आपको प्रैगर इसके लिए हैं तो friends आप शुरू करते हैं सबसे पहले तो यह आता है हमारा bullets अब देखिए यह जो paragraph है इसमें कोई भी bullets नहीं है हम चाहते हैं कि जो paragraph जहां से शुरू है उसके साइड शुरू में यानि starting में ही bullets आ जाए तो अगर आप bullets supply करना चाहते हैं तो आपको अपना पूरा paragraph को select करना होगा और आपको जाना है bullet के इस arrow पर जैसे आप इस arrow के click करेंगे तो आपके पास बहुत सारे bullets यहाँ पर देख जाएंगे आपको जो भी bullets अच्छा लगा है और जो भी आपको चाहिए तो आप यहाँ से ले सकते हैं तो हमें यह bullet ले लिया इसके बाद आप इसी तरह से कोई सब भी bullet ले सकते हैं इसके सबसे नीचे आ रहा है bullets and numbering तो जैसे ही आप bullets and numbering पर click करेंगे तो friends यह बहुत सारे bullets हैं आप इस bullets के वजाए कोई picture भी ले सकते हैं तो यह bullet का size होता है अगर आप bullet का size बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं और हम picture ले लेते हैं एक तो picture पर click करेंगे अगर आप picture लेना चाहते हैं friends के बहुत सारे picture इसमें आ दी हैं तो इसमें से कुछ भी ले सकते हैं बट अगर आप जो picture लेना चाहते हैं वो इस list में नहीं है और आपको इसमें import करनी है जो कि आपके computer में है तो आप import पर click करेंगे और आपकी picture जहां भी होगी आप वहाँ पर जाएंगे और जो picture आपको चाहिए उसको हम select कर लेंगे और यहाँ पर जो नीचे add button है उसे add कर देंगे तो इस list में वो जो भी picture आप add करेंगे वो यहाँ पर आ जाएगी अब उस picture को select करने के बाद जो भी आपको picture चाहिए और OK बटन पर click कर देंगे तो friends आप देख सकते हैं कि यह picture हमारे इस character आप से आगे आ चुकी है अगर इस picture का size आप थोड़ा बढ़ा करना चाहते हैं इंक्रीज करना चाहते हैं तो इसके लिए अगे आपको जाना है इस arrow पर bullet and numbering पर और यह जो नीचे आता है तो उसको आगे हम क्या करेंगे size को बढ़ा देते हैं size को बढ़ाने के बाद जैसे आप OK बटन पर click करेंगे तो देखिए उसका size बढ़ गया है तो इस तरह से आप इन का size भी बढ़ा सकते हैं अपने bullets का बटन के बाद सबसे नीचे bullets and numbering में जैसे click करेंगे तो इसके बाद अगर आपको number में जाएंगे तो आप इस देसे number भी ले सकते हैं तो हम number ले लेते हैं 123 तो देखेंगे आप नीचे यहाँ पर 123 भी आ गया है बट उससे पहले हमें इसको हटाना होगा तो हम पहले वाले जो bullets हैं हमको bullets को हटा लेते हैं तो bullets को हटाने के लिए आपको सारा प्राइगराफ जितना भी total matter है उसको select करना है और arrow बटन पर click करके known बटन पर click कर देना है अब हम चार्टे हैं इसमें numbering आए तो select करेंगे और drag हम यहां से भी numbering पर जा सकते हैं तो देखें आपको 123 चाहिए या ABCD चाहिए तो जिस तरह से भी आपको चाहिए वो आप यहां से ले सकते हैं हम यहां से 123 ले लेते हैं जैसे हम 123 पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे हर paragraph के आके 123 आ चुका है तो friends यह इसलिए problem कर रहा है क्योंकि हमने पहले भी हम इसमें paragraph ले चुके हैं और हमने यहां पर answer कर दिया है हम देखें हमने इसको select किया again select करने के बाद हम 123 पर click कर देखेंगे तो देखें यह 123 आ गया है और 123 आने के बाद friends अगर इसमें आप ABCD चाहते हैं कि शुरू से ABCD आए तो friends आप ABCD भी ले चकते हैं और यह होता है bullet numbering bullet numbering पर जाने के बाद अगर यहां पर देखें ज़र start 2 है तो वहां से 2 से start हो रहा है तो यहां पर 1 है तो 1 करेंगे तो 1 से start हो जाएगा अब हम यह जो number है 1, 2, 3 हम यह चाहते हैं 2 से start हो यानि अभी तो 1 से start हो रहा है यह 2 से start हो हम सब को select करेंगे और जाएंगे arrow पर click करेंगे bullet and numbering में जाएंगे तो यह जो number होते हैं यह वो number होते हैं जहां से आप जो अपने numbering है वो start करना चाहते हैं हम जाते हैं सप्सेइट govern हो तो देखिये किसे सब 머리 सबस्टुहां सब्सक्राइब हैim ज्यां करने के लिए गया है औरहरे कर दे देखिये से तो से आप सी साइब तो यहां अब देखेंगे आपको हटानी है तो हटाने के लिए अगें आपको क्लिक करना है अरो बटन पर और यह जो नोन आ रहा है इस नोन पर हम क्लिक कर लोगें इसके बाद आता है हमारा decrease list level and increase list level तो इसमें क्या होता है यह क्या होता है पूरा paragraph को left में या right में करने के लिए यूज होता है तो जिस paragraph के अंदर आप क्लिक कर देंगे suppose हमने beach में क्लिक किया अब देखिए beach वाला जो paragraph है वो right में जा रहा है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे तो decrease में क्या होगा वो वापस अपने जगे आ जाएगा इसके बाद हमारा जो next tool है वो है line spacing तो friends हम चाहते हैं जो यह हमारा paragraph है beach वाला center वाला इसके जो lining है इसके बीच में जो gap है इस gap को हम बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस paragraph में कहीं पे भी click कर देंगे और जाएंगे line spacing पर इस arrow पे आप click करेंगे अब आप select करके देख सकते हैं जो इसके beach का space है वो increase हो रहा है और कम करेंगे तो वो decrease की हो जाएगा तो आपको जो भी लेना है वो आप ले सकते हैं इसके बाद यह आता है हम one पे click कर देते हैं या two इसके click करके देखिए अब जो है हमारे beach का जो paragraph है उसके line dash space बीच में जो gap है वो बढ़ चुका है हम पहले जैसे कर देते हैं तो पहले जैसे करने के लिए आपको one पे click कर देते हैं इसके बाद friends हम सब में लेके one पे click कर देते हैं ताकि सबता same हो जाए इसके बात आता है इसके नीचे आ रहा है Line Spacing Option तो Line Spacing Option का मतलब यह होता है तो से पहले तो हम सब पूरे इतने भी हमारे पैगरावप हैं उसको Select कर लेते हैं अब जाते हैं Line Spacing पर देखें अगर आप चाते हैं कि आपके जितने पैगरावप हैं वो Center में आजाएं तो Center पर क्लिक करके OK कर देंगे तो देख सकते हैं यहां बीच में हमारा Center पर आ चुका है यानि यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर आप enter बटन दबागे push करेंगे तो center से ही type होना शुरू होगा यानि center से और आप चाहते हैं कि left से शुरू हो यानि यहाँ से again पहले जासा हो जाए तो इसके लिए आपको जाना है आपको दुबारा जाना होगा आपको पुरा paragraph select करना है और जाना है line spacing को और यहाँ पे हम कर देंगे left इसी तरह से हम right भी कर सकते हैं बट हम left करके okay कर देते हैं तो देखे यह पहले जासा हो गया इसके बाद जो आता है हमारा हम paragraph को select कर लेते हैं line spacing option में जाते हैं देखे before text हम चाहते हैं जो पहले वाली line है यानि जो हमारी पहले वाले line है वो थोड़ा सा आगे से आए यानि जैसे paragraph में पहले वाली line सुरी सी आगे से आती है टाइक होती है तो हम गोई चाहते हैं तो यहाँ पे आप select कर लेंगे first line और कितना आगे से लेना चाहते हैं वो size यहाँ पे आप दे देंगे और रोकी बटन पर click कर देंगे तो आप देख सकते हैं सारे paragraph की जो first line है उ तो फुड़ा आगे हो गई है इसी तरह से अगर पहले जैसा करना है तो आपको जाना है again line spacing पर और यहाँ पर कर देंगे आप 0 और यहाँ पर नोन कर देंगे और यहाँ नोन कर देंगे तो पहले जैसा हो जाए friends अब हम चाहते हैं कि जो इसके बीच का gap है जो paragraph के बीच का gap है तो वो थोड़ा increase या decrease करना चाहते हैं बढ़ाना गठाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको select करने हैं सारे paragraph और आप यहाँ पे जाएंगे और line spacing पे जाएंगे देखे यह before होता है paragraph के उपर और after होता है paragraph के बाद में तो ऐसा करते हैं हम बीच वाले paragraph के अंदर क्लिक कर लेते हैं अब देखे हैं आपको क्लिक करना है arrow बटन पर और जाना है line spacing पर इसके बाद यह dialogue box खुल जाता है अब आप यहाँ से देख सकते हैं before मतलब paragraph के बाद जो भी हमने बीच के paragraph में टिक कर रखा है तो इस paragraph से जो पहले उपर वाली जो gap है वो size increase हो तो देखे हम यहाँ बढ़ाते हैं और ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं तो देखे उसके उपर का gap बढ़ गया इसी तरह से हम चाहते हैं कि यह जो मीचे का gap है इस इसके बाद इतना gap चाहिए वो select कर लेंगे उपर कर देंगे तो देखेंगे आप इसके बाद का gap भी increase हो गया है तो हम ctrl z से पहले जैसा कर देते हैं यह देखें friends line spacing में यह सारे हमारे tools हो चुके हैं इसके बाद आता है हमारा left light align test left center and right इसके बाद यह होता है हमारा justify सबस्ते friends जैसे कि हमने इस सारे paragraph को select कर लिया है और हम चाहते हैं कि वो right से जो हमारा left से start हो रहा है वो right ते हो जाए इसका लाइनमेंट तो right प्रेप कर देंगे अब देखें हम जो भी type करेंगे वो right ते ही type होना शुरू होगा देखें हम इस तिलाज में क्लिप किया enter किया हम जो भी type करेंगे वो right से ही type होगा ठीक है इसी तरह से हम चाहते हैं इसको left में again हम left में करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है आपको जाना है और यहाँ पर left प्रेप्ली कर देना तो वो left में हो जाएगा यह जो हमने line type करेंगे हम इसको खटा देते हैं तो हमने इसको खटा दिया इसको size थोड़ा सा increase कर देते हैं इससे ज्यादा नहीं बढ़ रहा है वो इसके बाद आता है यह justify justify से पहले हमने हाँ यह justify है तो friends आप देख सकते हैं जो हमारे paragraph है तो जो paragraph का जो first यह lining है यह एकड़म line से एकड़म सीदे सीदे आ रखे जबकि यह फुड़ाता आगे पीछे हो रख रहा है और यह हमें थोड़ा सा अटपटा सा लग रहा है हम चाहते हैं जैसे cd sequence में आ रखे हैं ऐसे लाज का और लेंबी sequence में आता है तो हम क्या करेंगे सारा paragraph इतने भी आपके total paragraph को select कर देंगे और justify पे click कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि जो यहां की lining है वो भी एकड़म सीदी सीदी हो गई है इसकी तरह है तो इस तरह से आप paragraph को थोड़ा अच्छा बना सकते हैं देखने में अब आप चाहते हैं कि यह दो कॉलम में divide हो जाए जितना भी आपका text है वो दो कॉलम में divide हो जाए यह तीन कॉलम में divide हो जाए तो आप को select करेंगे अपने total text को और जाएंगे columns पे तो फैंट नहीं आप पे two column भी ले सकते हैं, three भी ले सकते हैं, तो जितने भी column लेने हैं, आप ले सकते हैं, तो अमने two ले लेते हैं, देखिए, अब जो हम type करेंगे, वो देखिए, वो इसी column में आरहा है, तो इस तरह से आप two यह three column इसको divide कर सकते हैं, अगर आप करना चाह तो वन कॉलम पे क्लिक करतेंगे तो वह पहले ज़सा हो जाएगा, इसका हम हटा देते हैं, जो हमने अभी टाइप किया, इसी तरह से आप select करेंगे अपने paragraph को और इसके निटे एक option आता है, more column, तो more column में आपके पास option होता है, आप कितने भी column नहां से ले सकते हैं, और okay कर सकते हैं, तो देखिए चार कोलम में divide हो गया है, इस तरह से चार कोलम का मत आप देखिए हенить, यहाँ पे enter करते हैं और यह उकर आगे आप तो इस तरह से आपने four column भी ले सकते हैं हम पहले जैसे कर लेते हैं हम सारा select कर लेते हैं इसको और यहाँ पे जाने के बाद बन पे click कर लेते हैं तो वो पहले जैसा हो जाएगा इसको हमाता देते हैं तो यह था हमारा column, इसके बाद हम इस जो हमारा title इसको select करते हैं, और यह आता है हमारा text direction, अगर आपको इसकी direction change करनी है, तो आप text direction पर जाएंगे, यह जो हमारा automatically आता है, वो horizontal पर आता है, तो horizontal तो आई रखता है, हम चाहते हैं, यह rotate हो जाए 90 degree पर, तो देखिए, background में सकते हैं, 90 degree पर, move हो चुका है, इसी तरह से आप, तो 70 degree पर चाहते हैं, या stop, stack चाहते हैं, तो आप यह भी ले सकते हैं, हमें ले लिया, बट यह आपको दिखाई देगा, इस तरह से, जब आप इसको सीधा, नीचे तक ले जाएंगे, बट हम इसको पहले ज़सा ही कर देत देखिए, हमने जो practical type किया हुआ है, हम इसका alignment चेंज करना जाते हैं, top, center या bottom में, तो आप यहां से जा सकते हैं, देखिए, उपर top में जा रहा है, जो भी हमारा box है, इसके आप center में आ रहा है, इस तरह से वो नीचे आ रहा है, तो इस तरह से आप इसमें alignment इसको set कर सकते ह इसके बाद more option में भी, जैसे आप click करेंगे तो इसमें बहुत सारी चीज़े आ रही है, देखिए, पहले तो आपको अपना जो matter है, या जो भी आपने लिखा है, इसको select करना है, और जाना है blank text के, इसके arrow पे click करने के वाद तरह से last में आता है more option, तो इसमें बहुत सारी option आ रहे हैं, आप इनके user के देख सकते हैं, हम एक shadow का practical करके देख लेते हैं, तो हम shadow पे click करेंगे और shadow कैसे चाहिए, shadow मतलब अच्छा ही चाहिए, आपको किस color किस तरह की चाहिए, तो आप देखिए, इतने सारे आपके पास ये example आ रहे हैं, हम चाहते हैं कुछ इस तरह से हैं, तो हमने select कर दिया और close कर दिया, अब देख सकते हैं, आप आप नीचे देखेंगे, हलका हलका इसकी shadow आ रहे है, अब इस shadow को हटाना है, तो हटाने के लिए आप को जाएंगे again, और click करेंगे more option पर, और जाएंगे shadow पर, इसके बाद आप click करना है present पर और इसको सब से call कर लेना है, और जो ये no shadow है, no shadow पर click कर देना है, और close कर देना है, तो वो shadow हट जाएगा, तो आप देख सकते हैं, shadow हट चुका है, इसके बाद last option है, हमारा convert to smart graphics, और हम इतना भी हमारा text है, हम उसे graphics में change करना चाहते हैं, तो हम text में हही पर भी click कर लेंगे, और आपको किस इस तरह से चाहिए, तो उस graphics में आप ले सकते हैं, तो smart graphics का use होता है, अपने testo graphics में change करना, अगर आप चाहते हैं, तो इस तरह से आए तो आप background में देख सकते हैं, तो ये देखिए, फेंट इसका color भी आप change कर सकते हैं, यहाँ पर जाके जिस color में चाहिए, आप यहाँ से color change कर सकते हैं, इसके बाद अगर आप चाहते हैं, यहाँ दूर सा लेना चाहते हैं इसमें कुछ, तो आप इस तरह से more layout में जाएंगे, और more layout में इतने सारे options आ रहे हैं, list आ रहा है, अगर आपको list में चाहिए, तो आप यहाँ से list रेक्ट कर सकते हैं, processing में चाहिए, तो highlight नहीं चाहिए, तो ही startup हारेक्लि नाइप ले सकते हैं, तो इसके इतने सारे options आ रहे हैं, जिस तरह में आप लेना पसंदक करते हैं, वो आप ले सकते हैं, तो planting में अगर से हैं, यह आपको に में ले ले लेक्ट कर देते हैं, और की बटन पे लेकिते हैं, तो प्लेक्लिए म इस तरह से background में, आप देख सकते हैं, तो जो भी आपको चाहिए, उसी तरह से वो change हो जाएगा, इसके बाद आता है friends, यह text panic, तो क्या होगा, जैसे आप click करेंगे, तो text panic रुजाएगा, इसमें आप कुछ चीज एड भी कर सकते हैं, और remove भी कर सकते हैं, यह देखे, अगर आ box change हो चुका है, हम dog कर देखें, तो यह देखे, आप पर dog हो गया है, इसी तरह से आप और भी in-build इसमें कर सकते हैं, इसको hide करना है तो again आप text panic रुजाएगे, वही चीज आप यह जो button आ रहे हैं दो, वही चीज आप यहाँ से भी कर सकते हैं, और hide करना है तो आप text panic के हैं इसको, तो friends, यहाँ तक हमारा पूरा tactical complete हो चुका है, तो आशक करना हो friends, ग्राफिक्स आपको अच्छे से एक लियर हो चुका होगा, तो friends, हमारा वीडियो गर आप पच्छा लगागा तो please subscribe करें, like करें, share करें, thanks for watching.